Smile please. आपको तो मैं स्माइल करने के लिए बोल रही हूँ, लेकिन सोच रहे होंगे कि मैं इतनी कंफ्यूज क्यों लग रही हूँ। मैं कंफ्यूज हूँ क्योंकि आज मेरा है weekoff और मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ दिन भर बैठ के घर में। आ, जब हमारा ऑफिस होता है तो हम सोच रहे थे कि अरे यार ये ऑफिस से छुटकारा कब मिलेगा, और जब छुट्टी होती है तो सोचते हैं कि अरे यार दिन भर कुछ करने के लिए है ही नहीं। तो इस प्रकार से आप सोच रहे होंगे कि मैं आप कुछ लिखने के लिए बैठ जाऊंगी। लिखती तो मैं बहुत कुछ हूँ और काफ़ी अच्छे से भी लिखती हूँ, तो वो मैं आपको बताऊंगी बाद में। आ, किसी दिन पढ़ के भी सुनाऊंगी अगर आपको अच्छा लगे तो। आ, तो मैंने यहाँ पर चिट्स बना लिए हैं। आप सोच रहे होंगे कि चोर पुलिस खेल रहे होंगे। बचपन में हम चोर पुलिस खेला करते थे, किसी को याद है तो बता देना। और इस प्रकार से मैंने इस चिट्स में बहुत सारी चीज़ें लिखी है कि कुकिंग करने का, या फिर शॉपिंग पे जाने का, या फिर आराम से सोने का, खाने का, या फिर Drawing करने का, कुछ लिखने का, कुछ सीखने का। तो इसमें से एक चीट ये मैंने सिलेक्ट कर ली है आँख बंद करके ईमानदारी से, और ये इसमें आ गया है drawing. Drawing in the sense थोड़ा सा चीटिंग करके paiting भी हम कर सकते हैं। मैं गई थी colors लेने के लिए तो मुझे दिख चुका है camera का बॉक्स जो मेरे भाई ने मुझे बर्थडे पे gift किया था। बहुत ही अच्छा सा क्यूट सा ये camera है। तो इसकी unboxing करके मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसा है। ये है Canon का camera और इसको असेंबल करने के लिए मुझे नहीं आता था, लेकिन अभी धीरे धीरे मैं इसको असेंबल करना सीख रही हूँ। वैसे तो ज़िंदगी भर हम बोलते हैं ना कि हर एक चीज़ हम आ, हम सीखते हैं या फिर हमको सीखनी चाहिए ज़िंदगी भर कुछ ना कुछ। तो इसी प्रकार से जो हमें चीज़ें पसंद आती है या फिर इंटरेस्ट होता है वो चीज़ें, जैसे कि ये अभी camera camera तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि अभी मैंने ऐसे वीडियोस फ़ोटो लेना स्टार्ट कर दिया है, तो आ, मुझे इसकी ज़रूरत भी होगी, लेकिन इसको ऑपरेट करना, इसको असेंबल करना, इसको सीखना, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो जस्ट विश फॉर मी कि, कि मैं जल्दी से बहुत सारे अच्छे प्रोफेशनल ना ही सही लेकिन बहुत सारे क्यूट से वीडियोज़ एंड फ़ोटोज़ इसमें कैप्चर कर सकूँ। तो ये है मेरा जो मैंने चीट्स में से सिलेक्ट किया था Drawing का। वैसे तो मुझे लगा था मस्त आराम से सोने का या खाने पीने का कुछ तो मिल जाता है एंजॉय का, लेकिन Drawing भी सबसे ज़्यादा enjoy one of the enjoyment वाला थिंग है मेरी life में, आप कह सकते हो। आज तक मैंने बहुत सारे पेंटिंग्स ड्रॉ किए हैं और उसी प्रकार से ही अभी मैं कर रही हूँ एक paiting यहाँ पर रेडी। और काफ़ी अच्छा मौसम है बाहर, लेकिन मैं बाहर गई नहीं, घर पे ही बैठती हूँ। और घर पे ही बैठ के यहाँ पर चल रहा है मेरा paiting का काम और colors और ब्रश और canvas देख के। और मैंने लैपटॉप पे यहाँ पर अच्छे से म्यूज़िक भी लगा दिया है, मराठी म्यूज़िक। मराठी म्यूज़िक अगर आप सुनते हो तो आपको कौन सा गाना पसंद है वो भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
आ, तो क्या आप गेस कर सकते हो कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ आज? और अगर आपको पसंद आया मैं जो कुछ बना रही हूँ, आ, मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना और Subscribe भी कर देना ताकि बहुत सारे ऐसे वीडियोस आते रहे तो आप देख सको। जैसे मैंने आपको कहा कि हमेशा कुछ सीखते रहना चाहिए, वो camera हैंडल करना हो या फिर हमारे छोटे छोटे पेंटिंग्स में ही कुछ इम्प्रूवमेंट्स करना हो या फिर कुछ आम, दूसरों के लिए सीखना हो या फिर what ever it will be. तो मैं रिसेंटली कुछ ऐसी बात सीख रही हूँ जो हम सब के लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाली है, काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाली है, क्योंकि हम आ, बहुत सारे गैजेट्स गैजेट्स यूज़ करते हैं और हमको पता नहीं है कि आ, हम किस प्रॉब्लम में आ भी सकते हैं। तो जस्ट टू ओवरकम that मैं एक वीडियो बनाऊंगी जल्दी ही, जब मेरा वो सीख के कंप्लीट हो जाएगा, कि वो काफ़ी यूज़फुल रहने वाला है हर एक जनरेशन के लिए, आइदर जो भी आजकल टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं उनके लिए। तो वो सस्पेंस सस्पेंस ही रहने देते हैं। यहाँ पर मेरी ऑलमोस्ट पेंटिंग ख़त्म होने को आई है। बीच में आप सोच रहे होंगे कि कुछ तो मिसिंग है, तो वो क्या हुआ था, पावर कट हो गया था और पावर कट के बीच में मेरा फ़ोन भी वीडियो लेने के वजह से ऑफ हो हो गया था, इसलिए मैंने बीच का जो पार्ट है वो नहीं ले पाई हूँ। फिर से मैंने मोबाइल रिचार्ज करने के बाद ये वीडियो लिया है। उसके बाद ये जो सेलो टेप निकालने का मज़ा कुछ अलग ही होता है, पेंटिंग से भी ज़्यादा ये सेटिस्फेक्शन इस सेलो टेप्स को निकाल के अपना वो फ्रेम परफेक्ट देखने में ही होता है। जो अगर पेंटिंग करते हैं तो उनको पता होगा कि ये कैसी फीलिंग होती है। तो बताइए मेरी पेंटिंग आपको कैसे लगी और इस प्रकार से मैंने मेरा weekoff स्पेंड किया है। तो स्माइल करते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, कमेंट करते रहिए और एंजॉय करते रहिए। चलो बाय।